સુરતના અલથાણા પોલીસના બે કર્મીઓ પર ગંભીર આક્ષેપ થઈ રહ્યો છે. PSI Shailesh Goswami, Constable Kuldeep પર આક્ષેપ કરાયો છે. વેપારી સાથે બેતાલીસ લાખ રૂપિયાનો તોડનો આક્ષેપ છે. વેપારીને સોનું આપવાના બહાને તોડ થયાનો દાવો કરાઈ રહ્યો છે. ખોટો કેસ કરવાના નામે વધુ છ લાખનો તોડ કર્યાનો આક્ષેપ થઈ રહ્યો છે. બંને પોલીસકર્મી સામે ફોજદારી કાર્યવાહીની માંગ કરાઈ છે. હાલ ડીસીપી સાગર બાગમારા સમગ્ર મુદ્દે તપાસ કરી રહ્યા છે.
Surat પોલીસના કર્મચારીઓ ફરી એક વખત વિવાદમાં આવ્યા છે અને Surat પોલીસના અલથાણ પોલીસ સ્ટેશનના કર્મચારીઓ પર સામાન્ય નાગરિકના તોડ કરવાની એક આક્ષેપો થયા છે. ફરિયાદી આપણી સાથે છે અભિષેકભાઈ, સીધા વાત કરીએ. अभिषेक भाई, आपने एक फरियाद पुलिस कमिश्नर को दी है, अलथान पुलिस थाने के कुछ कर्मचारियों ने आपके छह या सात लाख रुपए का कुछ तोड़ किया है। क्या था पूरा मामला, किस मामले में पुलिस ने तोड़ किया है?
ये लोग हमें भीमराज चेक पोस्ट पर पकड़े दारू के बहाने कि दारू चेक कर रहे हैं, दारू चेक कर रहे हैं। ले आकर मुझे अलथान थाने पे बैठाया और काफ़ी देर इधर उधर गुमराह करते, शाम चार बजे सर आ रहे हैं, सर आ रहे हैं, ऐसी सी कहते कहते शाम को करीब साढ़े चार पाँच बजे सर आए। सर ने भी मुझसे पूछा क्या क्या घटना को, मैंने सारी घटना बताने के बाद भी वो लोग हमसे रात में पंद्रह लाख का डिमांड किया। फिर मैंने कहा कि मेरे पास किस गुना में आप मुझे पंद्रह लाख रुपये मांग रहे हैं, किस चीज़ की बात है। ये लोग कुछ न करते रहे। फिर वहाँ पे चार पांच लोग आए, कोई सोने की बिस्किट लेकर आए। फिर कुलदीप मुझसे बोला अगर आप पंद्रह लाख रुपए नहीं देंगे तो इस सोने के रैकेट में मैं आपको फंसा दूंगा। तब हमारे मित्र रमेश जी काफ़ी डर गए। वो डरने के बाद अपने मित्र, अपने जानने वाले विजयवाड़ा जिसका नाम सुशील कुमार है, उसको वहाँ पे थाने बुलाए। तो सुशील कुमार एक वकील को लेकर, हितेश कुमार शर्मा को लेकर आए। हितेश कुमार शर्मा वो जो वकील साहब थे, उनकी क्या बात पुलिस वालों से हुई मुझे नहीं पता। थोड़ी देर के बाद हितेश कुमार शर्मा मेरे पास आए। उन्होंने ये बात बोला कि छः लाख रुपए अगर आप पुलिस वालों को नहीं देंगे तो आपको जेल हो जाएगा। हम लोग दोनों भाई एकदम डर गए और डरने के बाद रमेश जी ने अपने भाई मनोज भाई को फ़ोन करके छः लाख रुपए थाने मंगाए। मनोज भाई ला के मुझे छः लाख रुपए थाने में दिया। मैंने मेरे से कुलदीप भाई भीमराज चेक पोस्ट के पीछे एक सुनसान जगह पर ले जाकर अपने स्विफ्ट कार में, बिना नंबर प्लेट की कार में उन्होंने छः लाख रुपए लिया। छः लाख रुपए लेने के बाद फिर मुझे अलथान थाने चेक पोस्ट पर लाने के बाद वहाँ पर मुझसे पंद्रह पंद्रह जगह साइन कराया। साइन कराने के बाद मैं पूछा हूँ किस चीज़ का साइन है, वो कुछ नहीं बता रहे हैं। वकील साहब बोल रहे हैं कि ये पेपर लेके मैं आ रहा हूँ। फिर उसके बाद कुलदीप ने मेरी स्कूटी की चाबी मुझसे ली और स्कूटी के बैग में से एक लाख अट्ठाईस सौ रुपये भी निकाल लिया। मैं पूछा ये क्यों निकाल रहे हो, कहें तुम जाओ नहीं तो दूसरे केस में फंसा दूंगा। तमाम प्रकार की धमकियां देते हैं। चूँकि रात साढ़े ग्यारह बज रहा था, हम वहाँ से डर बस हम और रमेश भाई वहाँ से चले आए।
अभिषेक भाई, एक दूसरी बात सुनने में आई, भीमराज चेक पोस्ट पर कुछ आप गहने लेने गए थे, पैंतीस लाख रुपए की भी कुछ लूट पैसे वो भी गए, ऐसी बात है। तो ये मामला क्या है, दारू कहाँ से बीच में आया?
जी, मैं पैंतीस लाख रुपए लेकर गया था अपने गहने लेने के लिए और जो बंदा गहना ले लेकर आया था वो ड्राइवर मेरा पैंतीस लाख रुपए लेके चला गया। जो बंदा गहना लेके मेरे साथ उतरा मैं उसको लेके ही जा रहा था तो पुलिस वाले दो लोग आए, एक बिना वर्दी में एक वर्दी में, गाड़ी स्विफ्ट बिना नंबर प्लेट की गाड़ी से आए और आने के बाद उन्होंने उस आदमी को बैठाया जो आदमी मेरा गहना लेकर आया था। मैं उनसे बोला कि सर मेरा गहना इसके पास है, उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, दो पड़ाका उसको मारा भी और मार के गाड़ी में बैठा के उसको लेके चले गए। मैं चिल्लाता रह गया कि सर मेरा गहना है, कह तू लोग पीछे पीछे आ। जब मैं करीब ढाई किलोमीटर, दो ढाई किलोमीटर आगे तिराहे पर मैं वो लोग खड़े मिले और मैंने उनसे बात किया कि सर मेरे पास इसका गहना है, तो पुलिस वालों ने उनको छोड़ दिया, भगा दिया। मैं कहा ये भाग रहा है सर, तो उन्होंने मेरी गाड़ी और रमेश भाई की गाड़ी वहीं हाईवे पे लॉक करके मुझे अपनी स्विफ्ट में बैठा के शहर में टहलाते रहे और आधे घंटे तक टहलाते रहे। टहलाने के बाद वो ले जाके भीमराज चेक पोस्ट पर मुझे बैठा दिया। मैं अपनी फरियाद लेके, तो मैं उम्मीद यही करता हूँ कि वो मेरी फरियाद को सुन के इसमें मुझे न्याय दिलाएंगे।
બિલકુલ, આ હતા અભિષેકભાઈ. તેમનું સીધું કહેવું છે કે ફરિયાદ લઈને પોલીસ કમિશનર પાસે પહોંચ્યા છે અને ન્યાયની તેમને આશા છે.